अपने विवादित बयानों की वजह से अक्सर खबरों में बने रहने वाले भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और पुरी लोकसभा सीट से पार्टी उम्मीदवार संबित पात्रा को भगवान जगन्नाथ की मूर्ति के साथ रैली करना महंगा पड़ गया। रैली के दौरान अपनी गाड़ी में भगवान जगन्नाथ की मूर्ति रखने का मंदिर के सेवकों और कांग्रेस ने विरोध किया है। वहीं इस मामले को लेकर कांग्रेस ने राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के समक्ष शिकायत दर्ज कराई कि संबित पात्रा ने भगवान जगन्नाथ का राजनीतिक लाभ के लिए इस्तेमाल किया और यह aadarsh aachar sahita का उल्लंघन है। आपको बता दें कि loksabha chunav के लिए संबित पात्रा BJP के उम्मीदवार हैं। उन्हें पार्टी ने लोकसभा सीट से टिकट दिया है। पहले कयास लगाए जा रहे थे कि खुद प्रधानमंत्री narendra modi पुरी लोकसभा सीट से चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन बाद में संबित पात्रा को यहां से पार्टी ने टिकट दिया है। odisha में loksabha chunav के साथ विधानसभा चुनाव भी कराए जाने हैं। ऐसे में BJP और बीजू जनता दल एक दूसरे के खिलाफ लगातार बयानबाजी कर रही है। पात्रा ने पुरी लोकसभा क्षेत्र से अपना नाम फाइनल होने के बाद यहां रैली निकाली, जिसके दौरान उनके हाथ में भगवान जगन्नाथ की मूर्ति देखी गई। पात्रा के नाम का ऐलान बीते शुक्रवार को किया गया था। पार्टी ने 36 उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की थी, जिस, जिसमें पात्रा को पुरी से उम्मीदवार बनाने का ऐलान किया गया है। मंगलवार को कांग्रेस ने संबित पात्रा के खिलाफ चुनाव आयोग से शिकायत दर्ज करवाई और कहा कि संबित पात्रा ने सियासी फायदे के लिए रैली में भगवान जगन्नाथ का इस्तेमाल किया। कांग्रेस ने संबित पात्रा के खिलाफ odisha के मुख्य चुनाव अधिकारी से शिकायत की है। पार्टी ने आरोप लगाया है कि संबित पात्रा ने aadarsh aachar sahita का उल्लंघन किया है। वहीं मंदिर के वरिष्ठ सेवक ramchandra dashmohapatra ने कहा कि यह odisha की संस्कृति के खिलाफ है। NDTV की रिपोर्ट के मुताबिक मुख्य चुनाव अधिकारी को दी गई शिकायत में कांग्रेस ने कहा, एक chunavi रैली में पात्रा ने हाथ में भगवान जगन्नाथ की मूर्ति पकड़ी हुई थी और वह उसे दिखा रहे थे। इसके बाद उनकी तस्वीरें सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर भी की गई। प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता निशिकांत मिश्रा ने कहा, चुनाव आयोग की ओर से कहा गया कि किसी जाति, धर्म, पंथ और संस्कृति के आधार पर कोई चुनाव नहीं लड़ा जाएगा। संबित पात्रा की रैली और उनकी तस्वीरों से साफ चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन दिखाई दे रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक वहीं मंदिर सेवक दसमोहापात्र ने कहा, chunavi रैली के दौरान भगवान जगन्नाथ को वाहन में ले जाना संस्कृति और परंपरा के खिलाफ है। उन्होंने कहा, वार्षिक रथ यात्रा महोत्सव के दौरान भगवान जगन्नाथ रथ की रथ यात्रा निकाली जाती है। वहीं पात्रा ने इन आरोपों को खंडन किया और कहा, रैली के दौरान किसी किसी ने मुझे मूर्ति गिफ्ट की थी, मैंने उसे लिया और उनका मान रखा। भगवान के प्रति आस्था दिखाने में कुछ गलत नहीं है। दूसरे क्या कह रहे हैं मुझे उनकी चिंता नहीं है, इसे चुनाव के साथ न जोड़ें।